यह खाते आपूरती मंत्री राम विलास पासवान नहीं है बलकि लोग जन्षक्ति पाटि के नेता और विहार के कद्दावर नेता राम विलास पासवान की चुनावी रैली का नजारा है जो महंगाई से बेफिकर है दाल की बर्ती किमतों से बेफिकर है एक महीना पास दिन पहले परधान मंतरी नरंदर मोदी के अध्यक्षता में कैबिनेट मीटिंग में फैसला हुआ था कि 10,000 टन डाल आयात किया जाए डाल की कीमत में आग लगी हुई थी और लोगों में उम्मीद जगी की डाल आयात होगी तो कीमते या तो कम होगी या कम से कम इस्थिर तो होई जाएगी लेकिन सरकार के फैसले के 35 दिन बाद डाल की कीमते इस्थिर भी नहीं हुई अलवत्ता महंगी होती चली गई और आलम यह हो चला है कि डाल खरीदना अब ख्वाब सरीखा होता चला जा रहा है और दिल्ली में कैबिनेट के फैसले को लेकर जब कैबिनेट मंतरी प्यूश गोयल से पूछा गया कि डाल की बढ़ती कीमतों को लेकर सरकार क्या कुछ करेगी तो मंतरी महोदे ने पत्रकारों को चाई पीने का नियोता देकर कुछ इस तरीके से प्रेस कॉन्फरेंस सी खत्र करूँ तो इस जिग्याजाए सर्थ दाल के दाम बहुत बढ़ती है कि अब कुछ करे थैंक यू फ्रेंज प्लीज जॉइन उस पर दिटी